अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Zayka India. आज हम आपके साथ शेयर करेंगे अपना lunch routine. आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आज हम लंच में मसूर की दाल को मटन के साथ बनाएँगे। मसूर की दाल हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ये शुगर को कंट्रोल करती है, कोलेस्ट्रॉल को कम करती है, हार्ट और कैंसर जैसी बीमारियों से लड़ने में मदद करती है, दांतों, हड्डियों और स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। बस थोड़े से गोश्त में डालकर बनाइए और ये बहुत ज़्यादा जायकेदार बन जाती है। तो यहाँ पर हमने एक कप मसूर की दाल ली है। हम इसे तीन से चार बार अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। दाल को हमने तीन से चार बार अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसे आधा घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख देंगे। 400 ग्राम हमने मटन लिया है, इसे भी अच्छे से वॉश कर लिया है। दो हमने टमाटर लिए हैं, इनकी हम प्यूरी बना लेंगे। एक दरमियाने साइज़ की प्याज ली है, इसे लंबाई में काट लिया है। बाकी इंग्रेडिएंट्स हम आपको साथ साथ दिखाते जाएँगे। तो सबसे पहले हमें मटन को पकाना है। इसके लिए एक कुकर में हम चार से पाँच टेबल स्पून ऑयल गर्म कर लेंगे। ऑयल के गर्म होते ही हम इसमें दो तेज़ पत्ते, दो बड़ी इलायची, दो दालचीनी के टुकड़े और तीन हरी इलायची डालकर हल्का सा फ्राई कर लेंगे। गरम मसालों को 10 सेकंड तक फ्राई करने के बाद ये एक मीडियम साइज़ की प्याज है जिसे हमने लंबाई में काट लिया है, ये डाल देंगे। और प्याज को मीडियम फ्लेम पर लगातार चम्मच चलाते हुए गोल्डन ब्राउन कलर का होने तक फ्राई कर लेंगे। तीन से चार मिनट के बाद देखिए प्याज में गोल्डन कलर आ गया है, प्याज अच्छे से फ्राई हो गई है। अब हम इसमें ये 400 ग्राम मटन है, इसे हमने अच्छे से वॉश कर लिया था, ये शामिल कर देंगे। और चम्मच चलाते हुए मटन को प्याज के साथ दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। मटन का कलर चेंज होने तक हम इसे फ्राई करेंगे, बस ज़्यादा नहीं, एक से दो मिनट तक। इस तरह से हम गोश्त को फ्राई कर लेते हैं तो गोश्त की जो कच्ची स्मेल होती है वो निकल जाती है। मटन का कलर चेंज हो गया है, अच्छे से फ्राई हो गया है ये प्याज के साथ। अब हम इसमें शामिल करेंगे एक टेबल स्पून अदरक का पेस्ट, एक टेबल स्पून हरी मिर्च का पेस्ट, एक टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट और अब इन्हें भी मटन के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
और अब तकरीबन तीन से चार मिनट तक हम गोश्त को लहसुन, अदरक और हरी मिर्च के पेस्ट के साथ भून लेंगे। आप चाहें तो अदरक, हरी मिर्च और लहसुन को एक साथ पीस कर भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे। दो टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक table spoon Kashmiri red chilli powder, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, एक टेबल स्पून साबुत ज़ीरा और एक टीस्पून हल्दी पाउडर। लाल मिर्च हमने एक टेबल स्पून ली है। हम इसमें हरी मिर्च का पेस्ट भी ऐड कर चुके हैं। आप अपने टेस्ट के मुताबिक मिर्च की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ साथ ही हम इसमें एक टीस्पून नमक भी ऐड कर देंगे। मसाले हमने ऐड कर दिए हैं। अब दो से तीन टेबल स्पून पानी डालकर मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, इसलिए हम वीडियो को फास्ट करके दिखा रहे हैं। मज़ेदार मसाला बनाने के लिए हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मसाले को चार से पाँच मिनट तक भूनते रहना है। ये देखिए गोश्त अच्छे से भुन गया है। पाँच मिनट हो चुके हैं इसे भूनते हुए। अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। ये दो टमाटर हैं, इन्हें हमने मिक्सी में पीस लिया था। आप चाहें तो टमाटर को बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। टमाटर को मसाले में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट तक इन्हें भी गोश्त के साथ भून लेंगे। चार से पाँच मिनट तक हमने टमाटरों को गोश्त के साथ भून लिया है। टमाटर के साथ भी मसाला अच्छे से भून चुका है। दस से बारह मिनट हो गए हैं लगातार गोश्त को भूनते हुए। अब हम इसे 80 परसेंट तक कुक कर लेंगे। इसके लिए हम इसमें आधा गिलास पानी ऐड करेंगे। बाकी हम दाल के साथ गला लेंगे। दाल को हमने 30 मिनट पहले पानी में भिगो दिया था। दाल अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है, इसलिए उसे ज़्यादा गलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब हम कुकर को कवर कर देंगे और इसमें दो सीटी लगाएँगे। प्रेशर रिलीज़ होने के बाद हम कुकर को खोलकर चेक करेंगे। कुकर का प्रेशर ख़त्म होने के बाद अब हम कुकर को खोलकर चेक कर लेते हैं। गोश्त को हमने 80 परसेंट तक कुक कर लिया है। अब हम गैस को ऑन कर लेंगे और इसमें एक बार चम्मच चला देंगे। अब हम गोश्त में मसूर की दाल को ऐड करेंगे। ये मसूर की दाल जिसे हमने 30 मिनट पहले पानी में भिगो दिया था, दाल बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, बहुत ज़्यादा गलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसे। और अब इसे गोश्त में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे दाल को पकाने के लिए। हमारी एक कप दाल थी तो हम इसमें ढाई कप पानी ऐड करेंगे। आप एक कप दाल में ढाई से तीन कप तक पानी ऐड कर सकते हैं। हमने ढाई कप पानी ऐड किया है। पानी डालकर एक बार चम्मच से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। पानी में बॉयल आ गया है। अब हम कुकर को कवर कर देंगे और इसमें एक सीटी लगाएँगे ताकि दाल और गोश्त अच्छे से पक जाएँ और गोश्त में जो कसर रह गई थी वो भी पूरी हो जाए, यानी गोश्त अच्छी तरह से गल जाए। एक सीटी आने के बाद हम कुकर को खोल चेक कर लेते हैं। दाल गोश्त में बहुत अच्छे से पक गई है, गल भी गई है और बहुत अच्छे से गोश्त के साथ मिक्स हो गई है। दाल हमारी कंप्लीट कुक हो चुकी है। बहुत ज़्यादा सीटी लगाने की ज़रूरत नहीं होती है इस दाल में। अब हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डालकर मिक्स कर लेंगे और इसके तड़के की तैयारी करेंगे। अब हम दाल में तड़का लगाएँगे। अब तड़का लगाने के लिए एक पैन में दो से तीन टेबल स्पून देसी घी डालकर गर्म कर लेंगे। आप इसे रिफाइंड ऑयल में भी लगा सकते हैं। घी गर्म हो गया है। अब हम इसमें ये छः से सात लहसुन के जवे हैं जिसे हमने बारीक बारीक काट लिया है। ये घी में डाल देंगे और इन्हें फ्राई कर लेंगे। लहसुन को हल्की आंच पर हल्का सा गुलाबी होने तक फ्राई कर लेंगे। लहसुन का कलर चेंज हो गया है, ये बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है, अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब हम इसमें दो सूखी हुई लाल मिर्च तोड़कर डाल देंगे। दो हरी मिर्च हैं, इन्हें भी तोड़कर डाल देंगे। मोटा मोटा एक इंच का अदरक का टुकड़ा है कटा हुआ, इसे भी डाल देंगे। अदरक का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तड़के में। आधा टीस्पून ज़ीरा है, इसे भी डाल देंगे और 15 से 20 सेकंड तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई हैं। अब हम इसमें आधा teaspoon Kashmiri red chilli powder डाल देंगे। फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। मिर्च डालने से तड़के का कलर बहुत अच्छा आता है। तड़का तैयार हो चुका है, अब इसे हम दाल में डाल देंगे। तड़के को दाल में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी दाल गोश्त बनकर तैयार हुआ है। अब हम इसे ढककर रख देंगे और ज़ीरा राइस बनाने की तैयारी करेंगे। ज़ीरा राइस बनाने के लिए एक कुकर में हम एक बड़ा चम्मच देसी घी ले लेंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं।
घी गर्म हो गया है। अब हम इसमें दो दालचीनी के टुकड़े, तीन लौंग, आठ से दस काली मिर्च और आधा टीस्पून ज़ीरा डाल देंगे और इन्हें हल्का सा फ्राई कर लेंगे। गरम मसालों को हमने 10 से 12 सेकंड तक फ्राई कर लिया है। अच्छी सी खुशबू आने लगी है इसमें। अब हम इसमें भीगे हुए चावल डाल देंगे। डेढ़ गिलास बासमती चावल हमने 30 मिनट पहले भिगो कर रख दिए थे। अब चावलों को तड़के में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चावलों को हल्के हाथ से दो से तीन मिनट तक हम ज़ीरे के साथ भून लेंगे। ध्यान रहे चावल भीगे हुए हैं, बहुत हल्के हाथ से चलाना है, चावल टूटने नहीं चाहिए। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। डेढ़ गिलास चावल में हम ढाई गिलास पानी ऐड करेंगे। पानी डालने के बाद अच्छी तरह से चम्मच चलाकर मिक्स कर लेंगे। इसी वक्त हम चावलों में आधा टीस्पून नमक भी ऐड कर देंगे। पानी में बॉयल आ गया है। अब हम इसमें एक बार चम्मच चला देंगे। और अब कुकर को कवर करके एक सीटी लगाएँगे। एक सीटी के बाद जब प्रेशर ख़त्म हो गया तब हम कुकर को खोलकर चेक करेंगे। ये देखिए हमारे झटपट ज़ीरा राइस बनकर तैयार हैं। हम इसमें चम्मच चलाकर इन्हें खोल देंगे ताकि ये बाद में चिपके नहीं। इस तरह गरम-गरम चावलों को खोल देने से चावल खिले-खिले रहते हैं। अब हम चावलों को सर्व कर लेंगे। तो ये लीजिए व्यूअर्स, हमारा लंच बनकर रेडी हो चुका है। ज़ीरा राइस हमने सर्विंग प्लेट में निकाल लिए हैं और ये हमारा दाल गोश्त जो बहुत ही टेस्टी बना है, इसे हमने सर्व किया है प्याज, खीरे और टमाटर के सलाद के साथ। और साथ ही हमने दही और हरी मिर्च, लहसुन अदरक की चटनी बनाई है। हमें उम्मीद है आपको हमारी ये lunch routine की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।